नमस्कार। Full moon effects on twin flame किस तरह से रहते हैं? जी हाँ, अभी पूर्णिमा गई है आपकी। पूर्णिमा तिथि क्या थी? 5:59 पीएम से लेके जुलाई 20 से लेकर जुलाई 21 तक थी कल ही। तो गुरु पूर्णिमा की आपको एक बार फिर से बधाइयाँ। आप लोगों ने बहुत मैसेजेस किए, बहुत सुंदर सुंदर बना के भेजे, वीडियोस बना के भेजी, कोलैब करके समथिंग कुछ गुरु पूर्णिमा ने बहुत अच्छा लगा। बहुत बहुत धन्यवाद है कि गुरु जैसा आप मुझे मानते हैं। अम, बाकी बात करें कि अधिकतर FULL MOON में क्या रहता है, 30% लोग क्या है कि जो 20 मिनट्स है ना वो थोड़ा कम ही सो पाते हैं FULL MOON के दौरान। ऐसा जनरली सभी लोगों के बीच में देखा गया है, आ, सर्वे किया गया था जब, इस वजह से। तो इसमें क्या रहता है कि आप थोड़ा सा एंग्जाइटी में भी आ सकते हैं। अब ट्विन फ्लेम जर्नी का इफेक्ट FULL MOON पर बताएँ तो वो ये रहता है कि आपका बिलीफ सिस्टम थोड़ा सा डगमगाने लगता है, हिलने लगता है। ट्विन फ्लेम कनेक्शन इस जर्नी में बहुत ही स्पिरिचुअल रहता है, लेकिन FULL MOON के दौरान आप ये सोच सकते हैं कि पता नहीं क्या है क्या नहीं है, क्या ये वाकई ट्विन फ्लेम है कि नहीं, क्या 7 ट्विन फ्लेम्स होते हैं, क्या ट्विन फ्लेम का रीयूनियन होता है। कई लोग कहते हैं बिल्कुल ही नहीं होता। तो देखिए लूनर साइकिल जो है हमारा अपनी जो, जो भी वुमेन है इन सभी के बॉडी में तो इफेक्ट करता ही है, माइंड में भी इफेक्ट करता ही है। ड्यूरिंग FULL MOON आपका जो एनर्जी है हाईलाइटेड होती है। अब तभी मैं कहती हूँ कि मेडिटेशन वगैरह करना ज़रूरी है। अब, अब आपने जैसे 10-12 दिन आपने अपनी एनर्जी को हायर सेल्फ में रखा, ठीक है, तो आपका जो FULL MOON इफेक्ट है वो नेगेटिव में नहीं जाएगा। आपकी जो इंट्यूशन पावर है इस समय में इंक्रीज होती है। सिंक्रोनिसिटी इस टाइम पीरियड में बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि परसों, कल और आज भी आपका इस तरह का देखने को मिल रहा होगा कि बहुत ज़्यादा इंटेंस सिंक्रोनिसिटीज और इंटेंस ज़बरदस्त फीलिंग उनके साथ अपने DIVINE MASCULINE के साथ आपको फील होता होगा। इंटेंस कनेक्शन, ये एक, एक फाइव डी में COMMUNICATION आप करते होंगे, नॉन फिजिकल फॉर्म में भी आपको समझ में आता होगा कि ये एनर्जी कहाँ किस तरह से प्रॉम्प्ट कर रही है इस जर्नी में, कितना पावरफुल इंसाइट आपके साथ होता चला जा रहा है। बहुत सी चीज़ें आपको खुद ही पता चल जाती हैं और देखिएगा कि यही चीज़ें 2-4 दिन में आपको रिवील होंगी कि अरे हाँ, जो मैं सोच रही थी या जो मुझे विजन आया या फ्लैश आया तो वो चीज़ बिल्कुल वैसी ही हुई थी, क्योंकि आपके जो इमोशंस हैं, आपके जो पैशन हैं, इस टाइम पीरियड में बहुत हायर सेल्फ में जाते हैं। अब अगर आप ट्विन फ्लेम भी हैं और आपने कि डायनामिक कनेक्शन देख लिया है, ऑन ऑफ की सिचुएशन देख ली है, लेकिन फिर भी आपको लगता है कि हाँ ठीक है, मिलेंगे नहीं मिलेंगे, इट्स ओके, ट्रिगर होने वाली बात भी आपकी ख़त्म हो चुकी है। आपने कहा कि ठीक है, अब ट्रिगर भी मुझे नहीं होना है, ट्रिगर होने का मतलब है मेरे अंदर ही कमी है। ये चीज़ आपको अगर समझ में आ गई है तो FULL MOON का जो इफेक्ट है इसमें आपकी एक तरह से बाउंड्री क्रिएट हो जाती है। और FULL MOON कब आया गया, क्या रहा क्या नहीं रहा, आपको इतना खास फर्क नहीं पड़ेगा नेगेटिवली। जी हाँ, आपको भी ऐसा लगता है कि FULL MOON एनर्जी वाकई हमें अफेक्ट कर जाती है, या फिर हमें समझ में नहीं आता कि हम इस जर्नी में कहाँ तक पहुँचे हैं और किस तरह से समझें कि इस जर्नी में आगे हम और क्या करें, इनर वर्क असल में है क्या और रीयूनियन असल में है क्या। क्योंकि वीडियोस में मैं बहुत कुछ बताती हूँ, फिर भी आप लोग नहीं अगर क्लियर हो पाता है आप लोगों को, तो स्क्रीन पे दिखाए नंबर पर मैसेज करके फीस स्ट्रक्चर जानिए। लेकिन हाँ, full moon पर ही आप ये पीछे जाके ये देख सकते हैं कि अरे हाँ, full moon के दिन तो मैं बहुत खुश थी या मैंने कुछ नया स्किल सीखा था। तो इस दौरान में डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी जो होती है अधिकतर कुछ न्यू स्किल्स के तरफ आगे इंक्लाइंड हो जाती है कि अब मुझे कुछ नया सीखना है। हो सकता है क्योंकि अधिकतर डिवाइन फेमिनाइंस ऑकल्ट साइंस में बहुत ज़्यादा जा रहे हैं। जिस तरह से 2000 में DIVINE MASCULINE की, ट्विन फ्लेम्स की मास कम्युनिकेशन हुआ था और एक तरह से मास अवेकनिंग हुई थी, उसी तरह से 2020 में भी एक ज़बरदस्त रूप से हुई थी। इसीलिए आप ये देख पाते हैं कि 2024 आते आते बहुत सारे लोग कहने लगे हैं कि हम ट्विन फ्लेम हैं और उनको बिल्कुल इसी तरह के साइंस दिखते हैं। Not only twin flame, ये कोई गेम थोड़ी है कि हो हम तो देखो हम ट्विन फ्लेम है, we are superior than any other human being, ऐसा नहीं है। बेसिकली इसमें क्या है कि अलग तरह की स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो जाती है। किसी ने सवाल भी पूछा था कि क्या अंतर है, लोगों की भी अवेकनिंग होती है और हम जो ट्विन फ्लेम है हमारी अवेकनिंग है, क्या अंतर है? अंतर यही है कि जिनकी अवेकनिंग होती है वो अपने काम पर लग जाते हैं, इसी तरह से सोल पर्पस या स्किल्स पर ध्यान देने लगते हैं। और आप लोग क्या है कि यूनियन की तरफ भागते हो, लेकिन धीरे धीरे जब ये चीज़ें समझ में आने लगती है कि यूनियन की तरफ नहीं भागना है, क्लिंगी नहीं होना है, तो आपकी जो अवेकनिंग है सोशल कॉज के लिए शुरू हो जाती है। आप अपने अंदर झांक पाते हैं और एक नया काम कर पाते हैं। इनर वर्क अगर आप रियली बहुत अच्छी तरीके से करते हैं, एक बार फिर से बता दूं, इनर वर्क सिर्फ भजन कीर्तन करना और मेडिटेशन करना नहीं है, वो भी है लेकिन वही है वो नहीं है, ये चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर आपका जो ट्विन फ्लेम है ये आपसे रीयूनाइट होने के लिए इंक्लाइंड होता है। आप देखेंगे कि full moon के दौरान अधिकतर ट्विन फ्लेम कितना ही दूर चला जाए, दो दो साल बाद भी एक बार उसी टाइम पीरियड के दौरान आगे पीछे ही मतलब आपको कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं, मैसेज करते हैं, मिस कॉल करते हैं या किसी ना किसी तरह का कोई तंज भी कश सकते हैं, ऐसा होता है। तो आपको ये लगता है हम तो बिल्कुल सही थे, हमारी एनर्जी तो बिल्कुल सही थी, ये ट्विन फ्लेम ने आके बिगाड़ दी। आपकी एनर्जी कोई और कभी भी नहीं बिगाड़ सकता है बिना आपकी इजाज़त के। तो आपने ही कैसे इजाज़त दे दी कि सामने वाला आपका प्रेस कर दे बटन, एंगर वाला इशू या कोई Past Life की बात कोई उठा दे और आपको गुस्सा आ जाए। कुछ भी मत कीजिए, जो सामने वाला कह रहा है ना बस ठीक है, देख लिया सुन लिया, एक बाउंड्री क्रिएट कीजिए अपनी एक ऑरा पे, अपनी एनर्जी पर, ठीक है। इस तरह से आप, इस तरह से आप दोनों हाथों को रगड़कर उसको पूरी तरह से फैला सकते हैं। बहुत लोग पूछते हैं ना, तो जितना ज़्यादा आप जब इसको बहुत ज़्यादा बहुत ज़ोरों से रगड़ेंगे कुछ समय के लिए और फिर उसको फैलाएंगे, आपको एक चुंबकीय आकर्षण, एक मैग्नेटिक पुल जैसा फील होगा। आपके लेफ्ट साइड में डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी होती है, आप ही की बॉडी में राइट साइड में जो है DIVINE MASCULINE एनर्जी होती है। इसी को आप फील कर पाएंगे और वो हाथों को जब आप पास लाएंगे तो पास नहीं हो पाएगा, तो आप ये समझ पाएंगे कि आपकी एनर्जी कितनी पावरफुल है और अपने आप ऑटोमेटिकली हाथ अपने आप जाएगा। आप नहीं सोचेंगे कि यहाँ ले जाऊँ कि यहाँ ले जाऊँ, जितनी दूर तक जाएगा उतना ही आपका ऑरा रहता है। ये चीज़ है, इस चीज़ को समझ, समझिए। और जहाँ भी कहीं भी भीड़ वगैरह में जाएं, ऐसे टाइम में तो पहली बात तो कम ही जाएं, जैसे मॉल्स वगैरह या किसी और जगह या शादी पार्टी। तो न्यू मून या full moon पर थोड़ा कम ही बाहर निकले ट्विन फ्लेम्स या डिवाइन फेमिनाइंस तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ताकि आप दूसरों की नेगेटिव एनर्जी को एकदम से ग्रास्प ना कर पाएँ। तो इस तरह के इफेक्ट्स रहते हैं full moon पर आपकी twin flame journey पर। Twin flame journey पर यह रहता है कि आपका पार्टनर जो है कभी भी मिस कॉल या मैसेज कर देता है, या आ जाते हैं या कुछ भी बोलकर फिर से आपको ट्रिगर करके चले जाते हैं। यहाँ आपने सावधान होना होता है कि आपने ट्रिगर होना है या नहीं होना है, ठीक है ना। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much, tata bye bye. बहुत प्यार और आशीर्वाद आप सभी को, और आप भी मुझे बहुत प्यार और आशीर्वाद देते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद है। अच्छा, एक चीज़ थोड़ी सी और बता दूं कि आप जो दूसरों की वीडियोस देखकर ये सोचते हैं कि अब हमसे पूछ लिया जाए, मुझसे मत पूछिए। जिसकी वीडियो आपने देखी है उसमें कन्फ्यूजन है तो आप उनसे जाके पूछिए। मेरी वीडियो आप देख रहे हैं, मेरी वीडियो में एक सेंटेंस समझ में नहीं आया या मैंने कुछ गलत बोला है, आप करेक्शन करवा सकते हैं कि मैडम आपने यहाँ गलत बोल दिया या फिर आपने ये कैसे बोला, हमें समझ में नहीं आया। ये चीज़ आप मुझसे पूछ सकते हैं ना, मुझे क्या पता कि कौन अपनी वीडियो में क्या बोल रहा है और उसका क्या मतलब है, वो उनसे ही जाके पूछिए। <laughs> ये चीज़ है, ठीक है। Thank you so much, धन्यवाद।